हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का TRACTIVE CLASSES में स्वागत है। मैं विनोद कुमार और आप मेरे साथ पढ़ेंगे अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट, जो कि आपका Polytechnic फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर का सब्जेक्ट है। इसके अंदर बच्चों हम सभी ब्रांच के लिए ये आपका कॉमन सब्जेक्ट होता है, तो हम इसकी आपको क्लासेस लेके आ रहे हैं अपने चैनल TRACTIVE CLASSES पर। आपको यहाँ पे रेगुलर क्लासेस आपको प्रोवाइड होंगी और पूरे सब्जेक्ट की क्लासेस आपको यहाँ पे प्रोवाइड होने वाली हैं। ठीक है, आपसे कोई चार्ज नहीं लिया जाएगा, आपको पूरा जो मैथमेटिक्स का कोर्स है अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट वो आपको कंप्लीट कराया जाएगा। ठीक है, यदि मैं मार्क्स की बात करूँ तो बच्चों आपका जो एक पेपर आता है 50 मार्क्स का आता है, 50 नंबर का आता है। तो हमारी कोशिश रहेगी कि आपको 40 मार्क्स प्लस, 40 प्लस नंबर्स आपको दिलाए जाएं। ठीक है, 40 प्लस, 40 प्लस नंबर कब आपको मिलेंगे? जब आप डियर हमारी क्लास को रेगुलर फॉलो करते हैं और उन क्लासेस को आप रेगुलर बेसिस पे देखेंगे। ठीक है, और जो हमारे द्वारा क्वेश्चन कराए जा रहे हैं उनका आप क्या करेंगे, सॉल्यूशन करेंगे और प्रैक्टिस भी करेंगे साथ साथ। ठीक है, तो हमारे यहाँ पे प्रैक्टिस भी कराई जाएगी आपको after exam, before exam, exam से पहले ही आपको क्या कराया जाएगा, तैयारी कराई जाएगी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ। ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, बेसिक क्वेश्चन, बेसिक क्वेश्चनों के बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे, सभी क्वेश्चन का जो भी क्वेश्चन सबसे पूछे जाएंगे उनके बेसिक कॉन्सेप्ट सीखेंगे। जैसे कि आपका चैप्टर शुरू करेंगे तो उस, उसके बारे में हम आप क्या करेंगे, पहले बेसिक कॉन्सेप्ट की डिस्कस करेंगे। तो चलिए आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं बच्चों आपका अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट के अंदर, जो कि आपकी रहेगी पहली समांतर श्रेणी। ठीक है, समांतर श्रेणी से बच्चों एक क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा जरूर। ठीक है, एक क्वेश्चन आपका सेमेस्टर में पूछा जाता है जो कि आपका आता है समांतर श्रेणी से। ठीक है, तो ये फर्स्ट सेमेस्टर, ये आप लोगों को यहाँ तक चीजें आप लोगों ने जो मैंने बताया वो आपको समझ में आ गई होंगी। तो आज का हमारा टॉपिक जो डालेंगे हम सबसे पहले बच्चों अप्लाइड मैथमेटिक्स फर्स्ट के अंदर जो हम पहली यूनिट स्टार्ट करने जा रहे हैं वो है हमारा चैप्टर है हमारा फर्स्ट, और ये है आपका समांतर श्रेणी, समानांतर श्रेणी, समान अंतर वाली श्रेणी। ठीक है, समांतर श्रेणी से आपको यहाँ पे कंफर्म हो रहा होगा समान अंतर वाली समांतर श्रेणी, आर आएगा समांतर। ठीक है, समांतर श्रेणी, समान अंतर वाली श्रेणी, समान अंतर वाली सीरीज। ठीक है, तो आपका यहाँ से आपको इसकी जो टॉपिक का नाम है, जो भी आपका यहाँ पे टॉपिक है समांतर श्रेणी, उससे ही आपको आइडिया लग रहा है कि क्या है समांतर श्रेणी, मतलब समान अंतर वाली श्रेणी, समान अंतर वाली सीरीज। देखिए आपके दो पॉइंट्स होते हैं, एक होता है आपका सीक्वेंस जिसे कहते हैं हिंदी में, आप ये आपने ये हेडिंग डाल लिया। सबसे पहले हम बात करेंगे अनुक्रम। देखिए हिंदी में कहते हैं अनुक्रम, ठीक है, अनुक्रम को इंग्लिश में बात कहते हैं बच्चों सीक्वेंस। क्या कहते हैं? सीक्वेंस। ठीक है, सीक्वेंस। तो हमारा सीक्वेंस क्या होता है? जैसे कि हम बोलें कि एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, वो क्या होगा? सीक्वेंस। जैसे एक लाइन लगी थी, सीक्वेंस से खड़े हो जाइए, बोलते हैं कि सीक्वेंस से खड़े हो जाइए, तो एक, दो, तीन, चार, इस तरीके से सीक्वेंस में खड़े हैं एक लाइन में, तो वो क्या होगा? हमारा सीक्वेंस होगा। जैसे कि हम करें एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ग्यारह, बारह, तेरह, मतलब अन इन्फिनाइट तक। ठीक है, ये क्या होगा? हमारा एक सीक्वेंस होता है। ये क्या होता है? सीक्वेंस होता है। ठीक है, यदि हम बात करते हैं फिर आपके ये क्या होते हैं? नंबर्स हो गए, एक हो गया हम करो वो एक मतलब वन, फिर फोर हो गया, सेवन हो गया, टेन हो गया, थर्टीन हो गया, सिक्सटीन हो गया, मतलब ये भी क्या है? एक सीक्वेंस है। मतलब एक सेम डिजिट बढ़ती जा रही है सब में, यहाँ पे सेम डिजिट ऐड हुई, फिर यहाँ पे भी, यहाँ पे भी, इस तरीके से क्या हो जा रहा है आपका सेम डिजिट ऐड हो जा रही है। तो ये भी चीज क्या कहलाती है बच्चों? सीक्वेंस ही कहलाती है। यदि हम दूसरे नंबर्स की बात करें, अब दूसरा नंबर यदि हम सपोज लिखते हैं वन फाइव नाइन, ठीक है, इसमें हमने फोर ऐड करा, फिर फोर ऐड करा, फिर फोर ऐड करेंगे तो थर्टीन हो जाएगा। ठीक है, देन उसके बाद हम फिर ऐड करते हैं, फोर ऐड करते हैं तो कितना सेवनटीन हो जाएगा, फिर आपका ट्वेंटी वन हो जाएगा, फिर आपका ट्वेंटी फोर हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पे आपने कितना करा बच्चों? फोर, तो फोर इसमें ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा आपका, यहाँ पे हो जाएगा फाइव। ठीक है, तो इस तरीके से आपका क्या होगा, एक सीक्वेंस बनता जा रहा है कि एक, एक वे फॉलो हो जा रहा है। ठीक है, तो ये क्या कहलाता है आपका? अनुक्रम कहलाता है। ऐसे नंबर यदि आपको कहीं देखने को मिलते हैं तो वो क्या होते हैं आपके सीक्वेंस। ठीक है, अब हम बात करते हैं श्रेणी। हमारी श्रेणी क्या होती है? देखिए हमारी यहाँ पे आती है, दूसरा पॉइंट आता है आपका श्रेणी। ठीक है, जिसे इंग्लिश में कहते हैं बच्चों सीरीज। क्या कहते हैं? सीरीज। तो यहाँ पे डालेंगे आप, इसको लिखेंगे सीरीज। ठीक है, तो हमारा दूसरा होता है सीरीज। तो सीरीज हमारी क्या होती है? सीरीज मतलब एक के एक के बाद इस तरीके से जुड़ती चली जाती है। सीरीज में कोई संख्या है, सीरीज में दे रखी है, तो क्या होगा, जैसे एक में दो जोड़ा, दो में तीन जोड़ा, तीन में चार जोड़े, चार में पांच जोड़े, तो इस तरीके से क्या होगा, वो ऐड होते चले गए। तो उस तरीके के पैटर्न को क्या कहते हैं, वो होती है डियर हमारी सीरीज। ठीक है, तो वो सीरीज होती है। तो हम इसमें एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं, जैसे कि हमारा एक प्लस तीन प्लस पांच प्लस आपका फिर आपके यहाँ पर डिफरेंस सात, तो इस तरीके से जो नंबर होते हैं plus dot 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 हम इन्फिनाइट तक या एन तक, एन प्लस टू तक कोई भी नंबर ले सकते हैं, एन प्लस वन तक आप जोड़ सकते हैं। तो ये आपके क्या हो गया, एक सीक्वेंस हो जाए, एक सीरीज का हो गए। ठीक है, देन यदि हम बात करते हैं आपका दूसरा दे सकते हैं, यदि एग्जाम्पल इसको एन ना लिखा आप ऐसे अभी यहाँ तक इस तरीके से लिखिए। देन उसके बाद हम यहाँ लिख सकते हैं जैसे एक दो तीन, या फिर ऐसे एक प्लस दो प्लस तीन प्लस चार प्लस पाँच प्लस छः प्लस सात ठीक है, तो डॉट डॉट डॉट, ये भी क्या कहलाएगी आपकी सीरीज। जब आपकी सीरीज नंबर ऐड होते जा रहे हो तो वो क्या हो गया आपकी सीरीज। तो ये दोनों चीजें आपको यहाँ तक बच्चों समझ में आ गई होंगी, ये चीजें दोनों चीजें आपको समझ में आ गई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आगे हम बात करेंगे अपनी जो सीरीज होती है। ये दोनों चीजें मैंने क्यों समझाई बच्चों, ये इससे ही संबंधित है, ये चीजें समझना जरूरी है, बेसिक होता है। देखिए कुछ बच्चों को आपको पता होगा ये चीजें क्या होती हैं, बट आपको जिनको बच्चों को नहीं पता, जिसका हाई स्कूल बैकग्राउंड है, तो हाई स्कूल से भी क्या है बच्चों को बहुत सारी चीजें नहीं पता होता, तो उनको समझना भी जरूरी है, ठीक है। पहले बेसिक, फिर देन उसके बाद कुछ इसके इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज होंगे उनको भी समझेंगे, देन उसके बाद हम क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, ठीक है। पहले इसका बेसिक चीजें समझना बहुत जरूरी है। यहाँ तक आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। अब हम बात करते हैं अपना सीधा आप चलते हैं समांतर श्रेणी की तरफ, ठीक है। ये दोनों आपको चीजें मेथड्स आपको समझ में आ गए, ठीक है। चलिए देन अब हम आते हैं अपने समांतर श्रेणी। अब देखिए समांतर श्रेणी को जो बच्चों हम इंग्लिश में बोलते हैं अर्थमेटिक प्रोग्रेशन बोलते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर डालेंगे हेडिंग अब अपना समांतर श्रेणी, समान अंतर वाली सीरीज, ठीक है, इस तरीके से। तो हम इसका जो इंग्लिश में कहते हैं, इंग्लिश में अर्थमेटिक होता है बच्चों, क्या होता है, अर्थमेटिक, अर्थमेटिक मैटिक प्रोग्रेशन, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, ठीक है। तो एपी हम इसको शॉर्ट में बोल देते हैं बच्चे, ए और पी, ठीक है, एपी, एपी के नाम से भी आप इसको याद रखते हैं। तो समांतर श्रेणी को क्या कहते हैं, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन या एपी हम बोल सकते हैं इंग्लिश में, ठीक है, यहाँ तक। अब आपका जो समांतर श्रेणी होती क्या, देखिए समांतर श्रेणी में समान अंतर वाली, यदि हम डेफिनेशन की बात करें इसमें, यदि आपको बच्चों का भी डेफिनेशन वो आप कुछ नहीं एग्जाम में वो डेफिनेशन भी पूछ सकता है आपसे, आप उसको ब्लेम नहीं करेंगे कि आपने डेफिनेशन क्यों दी मैथ के क्वेश्चन में, मैथ के पेपर में, ठीक है। तो आप उसको डेफिनेशन भी वो दे सकते हो, तो डेफिनेशन का भी पता होना आपको जरूरी है। तो यदि हम बात करें, देखिए हम समांतर श्रेणी क्या होती है, वह श्रेणी जिसमें अनुक्रमों का अंतर समान हो, समान हो, समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी कहलाती है। ठीक है, समांतर श्रेणी कहलाती है। अब एग्जाम्पल के रूप में हम यहाँ पर देखेंगे एग्जाम्पल। देखिए एग्जाम्पल में हम क्या, एक हम एग्जाम्पल समझते हैं, जैसे कि हम बात करें आपका वन प्लस थ्री प्लस यहाँ पे आपका, देन उसके बाद आपका डियर आ गया फाइव, ठीक है, plus seven plus nine plus eleven plus dot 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 dot, इतना आपके आगे तक चला गया। ठीक है, तो ये क्या होगी आपकी एक सीरीज, आपको सीरीज दे रखी है। तो इसमें जो डिफरेंस देखेंगे, देखिए इसका वन और थ्री का जो डिफरेंस है वो कितना है बच्चों, डियर दो। ठीक है, देन इसी प्रकार आप इसमें जो डिफरेंस देखेंगे इसमें भी कितना दो, इसमें भी कितना डिफरेंस दो। तो आपको डिफरेंस कैसे निकाला जाता है, वो डिफरेंस जब किसी सीरीज के अंदर जो अंतर है वो समान होता है तो उसे क्या कहते हैं हम, समांतर श्रेणी कहते हैं। चाहे वो बच्चों माइनस का हो और चाहे वो प्लस का हो, ठीक है, चाहे वो अंतर आपका प्लस का आए और चाहे वो अंतर आपका माइनस का आए, तो उससे वो डिपेंड नहीं करता वो माइनस का आ रहा है कि प्लस का, बस आपका अंतर क्या होना चाहिए, सभी में समान होना चाहिए। तो वो क्या कहलाता है आपका, समांतर श्रेणी कहलाती है, जिसको इंग्लिश में कहते हैं प्रोग्रेशन, अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, जिसको शॉर्ट भाषा में कहते हैं एपी। ठीक है, तो आपका सभी में क्या होगा डियर, सभी में समान अंतर होता है तो वो क्या कहलाती है, समांतर श्रेणी। चाहे वो आपका पॉजिटिव हो और चाहे वो नेगेटिव हो, तो उससे हमारा कोई डिपेंड नहीं होता, बस अंतर आपका सेम आना चाहिए। यदि माइनस की चीजें आ रही हैं तो माइनस का ही डिफरेंस आपका सब में कॉमन आना चाहिए। ठीक है, माइनस के यदि दो आ रहे तो सभी में माइनस के दो आएँगे, ये नहीं होगा कि एक में माइनस के दो आ गए एक में प्लस के दो आ गए। ठीक है, तो सभी में अंतर समान होता है, तो उसी को क्या कहते हैं हम, समांतर श्रेणी कहते हैं। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आया। देखिए हमारा इसी के अंदर एक होता है सार्व अंतर। ठीक है, जो जो इनके अंतर को प्रदर्शित करता है उसको क्या बोलते हैं बच्चों, हम बोलते हैं सार्वांतर। ठीक है, क्या बोलते हैं, सार्वांतर। ठीक है, सार्वांतर को हम प्रदर्शित करते हैं स्मॉल डी से। सार्व अंतर मतलब डिफरेंस जो होता है, डिफरेंस जो होता है, सार्वांतर क्या होता है बच्चों, डिफरेंस होता है दो नंबर के बीच में, दो नंबर के बीच में। सार्वांतर ज्ञात करने के लिए क्या करते हैं हम, इसमें लेते हैं दूसरा पद, दूसरा पद, दूसरा पद मान लीजिए, दूसरा पद माइनस पहला पद, दूसरा पद माइनस, यहां पे लेकिन दूसरा पद माइनस के पहला पद, ठीक है, पहला पद। तो इस तरीके से हम क्या करते हैं, अपना सार्व अंतर हम यहाँ पे फाइंड आउट करते हैं। सार्वांतर इज होता है दूसरा पद माइनस के पहला पद। ये क्या होता है आपका अंतर निकालने के लिए आपका ये फॉर्मूला है किसी भी आपको समांतर श्रेणी के अंदर।
आई थिंक आप लोगों को यहाँ तक बच्चों चीजें समझ में आ गई होंगी सभी तरीके से। इसके बाद हम आगे चलते हैं। देखिए आपकी जो सीरीज होती है, अब जैसे हमने सीरीज की बात करें कि आपकी जो समांतर श्रेणी है, समांतर श्रेणी को हम मानते हैं बच्चों, जैसे कि हम लेट करके लेट करते हैं, लेट लेट समांतर श्रेणी, आपकी जो समांतर श्रेणी को हम मानते हैं वो हम लेके चलते हैं अपनी ए, ठीक है, ए की कोई वैल्यू मान ली ए, ए फिर ए प्लस डी, ठीक है, ए, ए प्लस डी, फिर ए प्लस टू डी, ठीक है, ए प्लस थ्री डी। तो इस तरीके से क्या सीरीज बनती जाती है जो हमारे समांतर श्रेणी कहलाती है। बनती किस तरीके से, वो बनती है ए, ए प्लस डी, फिर ए प्लस टू डी, फिर ए प्लस थ्री डी, इसी प्रकार ए प्लस फोर डी और डॉट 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 करते हैं आपकी क्या है एक सीरीज बनती चली जाती है। और इनके अंतर को ही हम क्या कहते हैं, जब इनका भी अंतर निकालते हैं तो अंतर इनका इन इस नंबर्स का भी अंतर क्या आता है आपका समान ही आता है। तो लास्ट में आपका क्या बनता है वो यहाँ पे बन जाता है सर्वांतर। लास्ट में क्या आता है बच्चों, सर्वांतर निकल के आ जाता है, जिसको कहते हैं आप डी, ठीक है, जिसको कहते हैं डी। तो ये आई थिंक आप लोगों को चीजें समझ में आ गई। यदि आपको कोई पूछता है समांतर श्रेणी कौन सी होती है, तो समांतर श्रेणी आपको यदि बनाने के लिए भी पूछी जाती है तो समांतर श्रेणी आपके बनाने के लिए होती है A, A plus D, A plus two D, A plus three D, A plus four D. A की वैल्यू भी आपको गिवन होगी डियर। ए की ए वैल्यू क्या होता है, ए, ए, ए होता है आपका पहला पद और दूसरा पद। जो ए आता है, ए जो हम निकालते हैं, ए होता है हमेशा पहला पद, जो ए की वैल्यू होती है। मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ, ए क्या है बच्चों, पहला पद है, ए है आपका पहला पद, ठीक है। ए क्या होगा आपका, स्मॉल ए। देखिए डियर, स्मॉल ए जो है वो आपका पहला पद है, और डी जो है इसमें डी, डी क्या है, डी है आपका सार्वांतर, डी क्या है, सार्वांतर। तो आपको यदि आपको पहला पद दे रखा है और सार्वांतर भी दिया है और वो पूछता है कि आपको समांतर श्रेणी बनाइए, तो आप समांतर श्रेणी डियर आप इजीली इसको बना सकते हैं, ठीक है। ये आपका ए प्लस फोर डी तो A plus five D, A plus six D के ऐसे ही बढ़ता रहेगा कंटिन्यू जब तक आपके नंबर्स आप, तो समांतर की अन, अनंत होता है, इन्फिनाइट तक आप जा सकते हैं, उसको कोई वैल्यू आपको एक ही नहीं कि फिक्स है, ठीक है। तो आई थिंक आप लोगों को समांतर श्रेणी के बारे में चीजें यहाँ तक पता लगी। इसके बाद आपको डियर आता है नेक्स्ट आगे, ठीक है, यहाँ तक आपने नोट किया। देन उसके बाद आता है आपका समांतर श्रेणी का व्यापक पद ज्ञात करना, ठीक है। समांतर श्रेणी का व्यापक पद ज्ञात करना मतलब व्यापक पद में हम क्या करते हैं, टी एनवा पद ज्ञात करते हैं, ठीक है। तो टी एन बराबर जो हमारा फॉर्मूला होता है उसको हम यहाँ पे फाइंड आउट करेंगे। देखेंगे किस तरीके से हमारा जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला आप लोगों को सभी को यहाँ पे बच्चों पता होगा, ठीक है। और यदि नहीं पता तो आप यहाँ पे सभी देखेंगे किस तरीके से हमारा जो फॉर्मूला होता है वो बात करते हैं, ठीक है। हेडिंग डालेंगे अब हम यहाँ पे समांतर श्रेणी का, समांतर श्रेणी का व्यापक व्यापक पद व्यापक पद, ठीक है, समांतर श्रेणी का व्यापक पद। व्यापक पद होता है बच्चों आपका एनवा पद, ठीक है, व्यापक पद क्या होता है? एनवा पद, ठीक है। यहाँ तक चीजें समझ आएगी। तो आप व्यापक पद को क्या कहते हैं? व्यापक को कहते हैं, व्यापक पद को एनवा पद बोलते हैं। क्या बोलते हैं? व्यापक पद होता है आपका एनवा पद, ठीक है। आपने हेडिंग डाली समांतर श्रेणी का, या तो ऐसे लिख सकते हैं एनवा पद या व्यापक पद को ही एनवा पद बोलते हैं। यहाँ तक चीजें समझ में आई। यदि हम बच्चों क्या करें, हमने माना, यदि हम मानते हैं, माना कि हमारा, माना समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए और सर्वांतर क्या है, डी है। ये आपने हेडिंग डाली, यहां से माना, मैंने कि माना लिखते हैं, माना समांतर श्रेणी का, समांतर श्रेणी का प्रथम पद, प्रथम पद ए, ठीक है, तथा सार्वांतर, सार्वांतर डी है, डी है तब जब हमने माना कि समांतर श्रेणी का प्रथम पद क्या है बच्चों, ए है, और सर्वांतर क्या है, डी है, अभी हमने समझा, तब हमारा प्रथम पद क्या हो जाएगा, तब हमारा प्रथम पद, तब यहां पर निकालेंगे प्रथम पद, तब प्रथम पद हो जाएगा आपका T one, T one is equal to क्या हो जाएगा आपका डी, क्या हो जाएगा टी वन is equal to क्या हो जाएगा आपका डी आर, ए हो जाएगा, सॉरी डी नहीं होगा ए होगा, क्योंकि प्रथम पद क्या है आपका A, T one is equal to हमने मान लिया कि ए है, टी वन is equal to आ गया आपका ए। यहाँ तक क्लियर। देन उसके बाद या फिर हम इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ए निकालने के लिए हम इस तरीके से लिख सकते हैं कि टी एन बराबर ए, ए आपका क्या है, प्रथम पद है, ठीक है, ए वन प्लस वन क्या है आपका, वन माइनस, ठीक है, वन माइनस इंटू डी। अब ये आपको फाइंड आउट करने से पहले आपको क्या करना पड़ेगा डियर, आपको फॉर्मूला पता होना जरूरी है, ठीक है। ये आपका कहाँ से आया, ये चीजें आपको पता होना जरूरी है। इससे पहले आपका क्या आता है, फॉर्मूला आता है। जो फॉर्मूला होता है एनवा पद निकालने के लिए आपको होता है टी एन बराबर A plus N minus one into D. तो आपका ये एनवा पद ज्ञात करने के लिए होता है फॉर्मूला कौन सा, टी एन बराबर A plus N minus one into D. A क्या होता है मैंने अभी बताया था आपको, प्रथम पद होता है, डी क्या होता है सार्वांतर होता है, एन होता है आपका नंबर ऑफ पद।
ठीक है, एन क्या होता है डियर, नंबर ऑफ पद होते हैं, जितने भी आपको पद दे रखे होंगे वो आप क्या करेंगे, वो एन की वैल्यू होती है। ठीक है, तो इसी में हम क्या करेंगे, यदि हम ये वाला फॉर्मूला लगाएँ तो हमारा प्रथम पद है तो प्रथम पद मतलब एक होगा, तो ये एक आया कैसे, ठीक है, एक ही ऐसा आया, वन से वन कैंसिल हुआ तो यहाँ पे क्या होता है डियर, ये होता है आपका A plus one, A plus one, N की जगह हमने एक रखेंगे तो माइनस से माइनस कट जाएगा, जीरो बचेगा तो डी की वैल्यू जीरो करेंगे, तो इसलिए टी एन की वैल्यू कितनी आ गई आपकी डियर वन, यहाँ तक। देन उसी के प्रकार हम दूसरा पद निकालेंगे, ठीक है, तो आपको यहाँ तक समझ में आ गया। इसी प्रकार हम जब दूसरा पद ज्ञात करेंगे, दूसरा पद, ठीक है, तो दूसरा पद टी, टी टू कितना जाएगा बच्चों, टी टू जो होगा आपका वो आ जाएगा आपका A plus N two minus one into D, तो ये आ जाएगा आपका ए प्लस डी। ठीक है, इसी प्रकार अब यहाँ पे निकालेंगे हम तीसरा पद, क्या निकालेंगे, तीसरा पद ज्ञात करेंगे। ठीक है, तीसरा पद, तीसरा पद ज्ञात करने के लिए आप क्या करेंगे, टी थ्री ज्ञात करेंगे और यहाँ पे निकालेंगे आपका A plus three minus one into D, तो टी थ्री जो निकल कर आ जाएगा आपका ए प्लस टू डी। तो आपके यहाँ पे जो श्रेणियां बनी, जो श्रेणी निकल के आ रही थी डियर, तो आपका ए ये वाली बनी थी, फिर आपकी हमने जो श्रेणी बनाई ये बनी two D A plus D, फिर आपका ए प्लस टू डी, इसी प्रकार आपकी श्रेणियां बनती चली जाती हैं यदि आपको एन पद निकालना हो तो। आपका फाइनली जो आपका निकाल का आता है, यदि वो एन नंबर तक निकाल लो, क्या निकालने हैं आपका एन नंबर तक, एन नंबर तक आप किसी श्रेणी का फॉर्मूला फाइंड आउट कर रहे हैं तो आपका फॉर्मूला हो जाता है A plus N minus one into D. ठीक है, तो आपका ये फाइनली फॉर्मूला बनता है और इससे क्या बनेगा आपका बच्चों, इससे बनेगा आपकी समांतर श्रेणी। तो आपके लिए जो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है वो फॉर्मूला अभी आपको व्यापक पद ज्ञात करने के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है और डियर इस पे आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है। ठीक है, तो आई थिंक यहाँ तक आप लोगों को चीजें समझ में आ गई होंगी। जो हमने अभी इससे पहले जो सीरीज पढ़ी, समांतर श्रेणी की सीरीज किस तरीके से निकालते हैं, पहले ए निकालते थे, फिर ए प्लस डी आया, फिर ए प्लस टू डी आएगा। यदि हम फोर लेते हैं, चौथा पद लेते हैं, तो वहां से क्या निकल कर जाएगा, ए प्लस थ्री डी निकल कर जाएगा। तो इस तरीके से हम समांतर, यदि हम अब इसमें क्या करा हमने एन पदों तक माना, क्या माना यहाँ पे लिख लो एन पदों तक, एन पदों तक, ठीक है, एन पदों तक निकालते हैं तो आपका ये फॉर्मूला आता है निकल के। ठीक है, चलिए यहाँ तक आप लोगों को आई थिंक वो चीजें बच्चों समझ में आई होंगी। इसके बाद हमारा जो आता है आपका आता है यदि, यदि किसी समांतर श्रेणी का अंतिम पद एल हो, अब आपको किसी समांतर श्रेणी में अंतिम पद एल दे रखा हो तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला होता है अंतिम पद के लिए। ठीक है, तो उसके लिए अंतिम पद हम मानते हैं वो लास्ट का जो पद होता है उसको वो माना हमने एल है। ठीक है, तो उसके लिए भी एक फॉर्मूला बनता है, उस फॉर्मूले को भी देख लेते हैं बच्चों। ये पहले फॉर्मूले समझना बहुत जरूरी है, यदि फॉर्मूले आपके याद है तो आप इजीली क्वेश्चन को तो कर सकते हैं टैकल। ठीक है, अब यहाँ पे लिखते हैं इफ, हिंदी में लिख लीजिए, यदि, यदि किसी समांतर श्रेणी में, श्रेणी में अंतिम पद, अंतिम पद एल हो तब, यदि किसी समांतर श्रेणी में अंतिम पद क्या हो बच्चों, एल हो, ठीक है, तो अब आपका फॉर्मूला क्या बनता है, तो वो बन जाता है L is equal to, L is equal to A plus N minus one into D, ठीक है, ये है आपका अंतिम पद। एल क्या होगा, किसी भी श्रेणी में यदि अंतिम पद की बात कर रहा है तो वो क्या होता है डियर, आपका एल होता है, ठीक है। तो ये एक फॉर्मूला यहाँ से बनता है। देन उसके बाद आपका जो दूसरा फॉर्मूला आता है वो आता है किसी समांतर श्रेणी, श्रेणी का अंत से एनवा पद ज्ञात करना। अब आपका यहाँ पे हेडिंग डालेंगे, किसी, आपसे पूछता है किसी समांतर श्रेणी, किसी समांतर श्रेणी का अंत से एनवा पद ज्ञात करना, एनवा पद ज्ञात करना, ठीक है, यहां तक है। देन इसके बाद आपका जो यहां से फॉर्मूला बनता है तो वो एनवा पद ज्ञात करने के लिए अंत से, तो आपका होता है डीआर अंत से, अंत से एनवा पद, तो वो हो जाता है आपका अंत से एनवा पद ज्ञात करने के लिए आपका जो फॉर्मूला बनता है वो होता है ए की जगह L minus N minus one into D. तो आपका ये फॉर्मूला निकल के आता है यहाँ से, ठीक है। तो आपको इसको याद रखेंगे, यदि आपका किसी समांतर श्रेणी का अंत से एनवा पद ज्ञात करा है तो आपका फॉर्मूला क्या बनता है, ये बनता है डियर, इस फॉर्मूले को आप याद रखेंगे, ठीक है। देन उसके बाद आपका फॉर्मूला आता है समांतर श्रेणी में एन पदों का योग ज्ञात करना, ठीक है। देन जो आपका तीसरा फॉर्मूला होता है समांतर श्रेणी के अंदर वो आता है समांतर श्रेणी, समांतर श्रेणी में एन पदों का योगफल ज्ञात करना, ठीक है, समांतर श्रेणी में एन पदों का योगफल ज्ञात करना। अब इसके लिए जो फॉर्मूला होता है डियर वो होता है आपका S N is equal to N by two Two A plus N minus one into D, आपका ये फॉर्मूला होता है। क्या होता है? S N equal to S होगा आपका सीरीज और एन होगा समांतर श्रेणी में एन पदों का योगफल, N by two into two A plus N minus one into D, आपका फॉर्मूला हो जाता है ये। तो ये बस आपके फॉर्मूला होता है, इन फॉर्मूलों को आपको बच्चों बस याद रखना है। जितने अभी तक हमने फॉर्मूले करे, अब इन फॉर्मूले पर आधारित ही हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोगों को चीज़ें बच्चों समझ में आई होंगी। अभी हम एक, एक क्वेश्चन लेंगे, उसके बाद हम बच्चों इस क्लास को एंड करेंगे। देन इसके पहले हम इनमें आज जो आपकी नेक्स्ट क्लास होगी उसके अंदर और भी अच्छे अच्छे क्वेश्चन लेके आएँगे और इनकी खूब सारी हम प्रैक्टिस करने वाले हैं, ठीक है। ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे, कम समय में काफ़ी सारे क्वेश्चन लेंगे और वो क्वेश्चन होंगे जो आपके लास्ट ईयर के बीटी के एग्जाम में पूछे गए हैं, ठीक है। जो बीटी के अंदर बोर्ड ऑफ टेक्निकल के अंदर आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर, फर्स्ट सेमेस्टर के अंदर वहां पे वो क्वेश्चन देखेंगे समांतर श्रेणी के, ठीक है। पहले समांतर श्रेणी करेंगे, फिर उसके बाद जो आपके आगे का टॉपिक होगा उसके बारे में। और जो ये क्लास है डियर, वो आपकी अकॉर्डिंग टू सिलेबस ही कराई जाएगी, सिलेबस से बाहर आपका कुछ भी नहीं कराया जाएगा, ठीक है। चलिए यहाँ तक आप लोगों ने नोट किया। अब एक बच्चों क्वेश्चन लेते हैं, उन क्वेश्चनों को यदि आपका और भी कुछ आगे बचता है तो उनको हम साथ साथ बच्चों कंटिन्यू करते रहेंगे, ठीक है। यदि मध्य वगैरह आता है, पहले हम इन, इन पर आधारित ही क्वेश्चन करेंगे अभी। चलिए ये आप लोगों ने नोट कर लिया होगा। इस पे एक एग्जाम्पल देखते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल हम करेंगे, उसको आप समझेंगे किस तरीके से आपके क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है बच्चों, मैं क्वेश्चन जो ले रहा हूँ, ये क्वेश्चन आपका बीटी के अंदर पूछा गया है, आपको एग्जाम्पल के रूप में मैं यहाँ पर करा रहा हूँ, ठीक है। ये मान लीजिए आपका एग्जाम्पल है, तो ये क्वेश्चन ही है आपका, ठीक है। ये क्या है, क्वेश्चन है। क्वेश्चन में आपको दे रखा है सीरीज, ठीक है, एक सीरीज दे रखी है, ठीक है। और सीरीज में आपको दिया है डियर आपका one, one by two, zero, ठीक है। देन फिर दे रखा है माइनस के वन बाई टू, ठीक है। One, one by two, zero, one, minus के वन बाई टू का, का पंद्रवा पद का पंद्रवा पद ज्ञात करें, ठीक है। ये आपको दे रखा है क्वेश्चन कि श्रेणी इतने का पंद्रवा पद ज्ञात करें। अब पंद्रवा पद आपको क्या दे रखा है डियर, वो आपको पता है। देखिए हमारे जो पद हैं, ये वाला जो मैंने बताया, जो प्रथम पद होता है वो क्या होता है, ए होता है। प्रथम पद, प्रथम पद जो है डियर आपका वो क्या है, ए, ए होता है। प्रथम पद क्या दे रखा है इसमें, वन, ठीक है। अब आपको निकालना है सर्वांतर। सर्व अंतर क्या होता है, दो नंबर्स का अंतर, सर्वांतर निकालने के लिए मैंने बताया था कि आप क्या करते हैं, दूसरे पद में से दूसरा पद माइनस के पहला पद, ठीक है, दूसरे पद में से आप क्या करते हैं, पहले पद को घटा देते हैं। तो डी ज्ञात करने के लिए आप क्या करेंगे, दूसरा पद क्या है वन बाई टू और पहला पद है वन, तो इनमें का जो इनका अंतर आना चाहिए वो सेम आना चाहिए। देखिए जब इसको यहाँ पे इसको करें, घटाएँगे तो यहाँ पे इसके दो की मल्टीप्लाई जाएगी तो one minus two upon two आ जाएगा, तो ये आ जाएगा माइनस के वन बाई टू। तो डी की जो वैल्यू आई वो कितनी आ गई डियर, वन बाई टू आ गई, ठीक है। आपको सर्वांतर मिल गया। और आपको क्या दे रखा है बच्चों, ये दिया है टी फिफ्टीन वा पद पूछा है उसने कि टी फिफ्टीन वा पद बताइए आपका कौन सा होगा, ठीक है। जो फिफ्टीन है वो एन है और वा पद पूछा है तो एन नंबर दे रखे, एन आपको कितना दे रखा है, आपको दिया है एन यहाँ पे बच्चों है आपका फिफ्टीन, पंद्रहवा पंद्रहवा पद दे रखा है, ठीक है। तो आपका यहाँ पे क्या है ये, ये पंद्रहवा टी एन आपको टी फिफ्टीन आपको फाइंड करना है। देखिए अब यहाँ पे आपको मैंने बताया था, अभी आपको फॉर्मूला भी बताया है कि आपका जो फॉर्मूला होता है वो होता है टी एन बराबर A plus N minus one into D. अब एन की जगह आप क्या लिखेंगे, पंद्रह is equal to ए आपको बच्चों कितना दे रखा है वन, देन प्लस एन आपको कितना दिया है पंद्रह, पंद्रह माइनस वन इंटू डी आपको कितना दे रखा है डी, और डी है आपका माइनस वन इंटू माइनस के वन बाई टू, सॉरी कितना है माइनस के वन बाई टू है। तो आप बस इनका आपको आप सोल्यूशन करना है, T fifteen equal to one plus आपका यहाँ पर फोर्टीन बचा और ये माइनस के वन बाई टू है तो इसको यहाँ पर काट लेंगे, सेवन बार जाएगा तो T fifteen equal to one, ये माइनस प्लस माइनस तो कितना आ गया बच्चों सेवन, तो आपका टी फिफ्टीन आ गया, वो आ गया माइनस के सिक्स, ठीक है। तो इसका आंसर टी फिफ्टीन व पद कौन सा होगा, कौन सा होगा वो छठा माइनस के सिक्स पद होगा, कौन सा होगा माइनस के सिक्स आ जाएगा, तो इसका आंसर हो गया माइनस के सिक्स और यहाँ पे आप इसका आंसर को बच्चों छोड़ सकते हैं इजिली, ठीक है। तो आपका यदि इस तरह क्वेश्चन आता है तो आपके दो मार्क्स क्या हो जाते हैं, पक्के हो जाते हैं, दो नंबर, ठीक है। तो दो नंबर आपके बच्चों पक्के हो जाते हैं, दो नंबर का इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है, कभी कभी इस तरह क्वेश्चन पाँच नंबर में पूछ लेता है, ये आपको डिपेंड करता है कि वो एग्जामिनर के माइंड पर, ठीक है, वो किस तरीके से क्वेश्चन को आपको देता है। तो आई थिंक आप लोग को यहाँ तक समझ में आएगा। इससे भी अच्छे लेवल के क्वेश्चन आएँगे, ये तो अभी एक शुरुआत है, ये तो अभी एक शुरुआत है, ठीक है। इससे आगे भी आपको क्वेश्चन और टफ मिलेंगे, ठीक है, इससे भी आगे आपको और टफ क्वेश्चन आएँगे, उनको भी जो बीटी पूछता है उस तरीके से क्वेश्चन लेके आएँगे। ये भी आपका क्वेश्चन बच्चों 2019 के, दो हज़ार, सॉरी, दो हज़ार, ग्यारह, बारह, तेरह के अंदर आया, सॉरी, दो हज़ार तेरह के अंदर आया हुआ है ये बीटी के अंदर, 2013 में बीटी के अंदर पूछा गया, यूपी बीटीई के अंदर, किसके, UP BTE board of technical, UP UP board of technical education, ठीक है, इसकी फुल फॉर्म होती है। तो 2013 में पूछा गया था ये क्वेश्चन।
ठीक है, तो ये अच्छा क्वेश्चन है, इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ तक इस तरीके से आप क्वेश्चन करने हैं प्रैक्टिस, और भी हम अच्छे अच्छे क्वेश्चन करते रहेंगे आगे नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में बच्चों। तो तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।